Hello everyone, welcome back to EVS Academy channel. So कैसे हैं आप सब? तो जैसे को वेट था वो वेट इंतज़ार आप लोगों का पूरा हुआ। अब आंसर की रिलीज़ हो गई है एंड तो कल ही आंसर की रिलीज़ हुई है, आप सभी ने चेक कर लिए होंगे अपना जितना भी स्कोर बना होगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये है कि जो आंसर की है वो गलत आई है, बहुत सारे क्वेश्चंस के जो आंसर्स दिए वो गलत हैं। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि आप लोगों को मैं हेल्प आउट कर सकूँ। तो देखो, सबसे पहले तो आप लोगों को अपने आंसर की चेक करनी है, आपके रिस्पॉन्स आए होंगे और आपके जो करेक्ट आंसर्स जो एनटीए ने दिया है वो आया होगा आपके पास। जैसे आप अपना लॉगिन करोगे अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से, तो आपके सामने आपकी आंसर्स आ जाएंगे जो आप वहाँ पे चूज़ करके आए होंगे। ओके, अब देखो उसके बाद क्या है कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन का आंसर गलत है आपके हिसाब से, किसी में भी अगर आपको थोड़ा भी डाउट है तो आप वो हमें सेंड कीजिए, मेल कीजिए EVS Academy की ईमेल आईडी पे, या फिर आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आप पर्सनली जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर गिवन है वहाँ पे भी जाके आप बता सकते हो चीज़ों को। आपको हमें बताना है, फिर उसको हम आगे चैलेंज करेंगे विद प्रूफ, क्योंकि उसका प्रूफ भी देना होता है, तो वो प्रूफ देना हमारी जिम्मेदारी है, वो काम हम करेंगे। बट आपको बताना होगा कि कौन से क्वेश्चन में आपको डाउट है और आप उसको चैलेंज करना चाहते हो। ठीक है, तो देखो यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है कि किस किस की प्रोविजनल आंसर की आ गई है। तो ये सभी जो 27, 28, 29, 30, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ के एग्जाम हुए थे, सभी के question paper along with recorded response available है UGC NET की साइट पे। ओके, उसके बाद देखो यहाँ पे प्रोसीजर भी बताया हुआ कि कैसे कैसे आप चैलेंज कर सकते हो। चैलेंज करने के लिए आपको क्या लगेगा, 200 फीस, ठीक है, हर एक क्वेश्चन की, पर क्वेश्चन आपको 200 रुपये देना होगा। वो नॉन रिफंडेबल है, वो मतलब आपको रिफंड नहीं होगी और आपको ये भी इंटीमेशन नहीं आएगा कि आपका आप जो आपने चैलेंज किया था वो एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है, ऐसा भी कोई इंटीमेशन एनटीए की तरफ से आपको नहीं मिलेगा। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अब देखो सबसे पहले आपको इसमें थोड़ा डेट याद रखनी है कि क्या क्या, आप देखो ड्यूरेशन फॉर आंसर की चैलेंज क्या है, 11 सितंबर, ठीक है, मतलब कल से 6 बजे से आप 13 सितंबर, मतलब आने वाले कल तक, आज 12 है, कल 13 सितंबर को कल रात के 12 बजे तक आप चैलेंज कर सकते हो, विंडो ओपन रहेगा। उसके बाद जो लास्ट डेट फॉर पेमेंट, जो आप पेमेंट करोगे तो उसका भी लास्ट डेट कल है, 13 सितंबर 12 बजे तक आप कर सकते हो। ठीक है, तो आप पेमेंट किसी भी तरीके से कर सकते हो, credit card, debit card, net banking, UPI, ये सभी हैं। ठीक है, तो बस आपको डेट याद रखना है, इसके बाद आप चैलेंज नहीं कर पाओगे। ओके, अगर आपने फ़ीस पे नहीं किया होगा, ये 200 रुपीज़ की बात कर रहे हैं, तो आपका जो चैलेंज है वो एक्सेप्ट नहीं होगा।
Challenge made by the candidate will be verified by the panel of the sub subject expert. आप जो भी क्वेश्चन को चैलेंज करोगे, आपको लग रहा है कि भी हाँ ये, और आप उसके साथ एक्सप्लेनेशन दोगे कि देखो इसके हिसाब से ये आंसर होना चाहिए था, तो क्योंकि प्रूफ ऑब्वियसली देना पड़ता है, तो प्रूफ को वो चेक करेंगे, पैनल होगा, उसके बाद ही वो उसको एक्सेप्ट करेंगे। अगर वो सही हुआ तो आंसर की रिवाइज होके आएगी और आपके जो फाइनल आंसर की या रिजल्ट होगा वो उसके बेसिस पे प्रिपेयर होगा। No candidates will be inform about the acceptance non non acceptance. The key finalise by the expert after the challenge will be final. ठीक है, तो अगर मतलब उसके बाद ही आपका फाइनल रिजल्ट अनाउंस होगा। तो ये काफ़ी अच्छा गोल्डन चांस है। अगर आपको लग रहा है कि इस इस क्वेश्चन में, चाहे कितने भी क्वेश्चन हो, बट आपको एक प्रूफ होगा उसके साथ, वो प्रूफ हम लोग अटैच करेंगे, हम आपको एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन के साथ ही हम उसको चैलेंज करेंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में किस भी बता सकते हैं। अगेन I am repeating, आप पर्सनल कॉल करके, मैसेज करके भी बता सकते हैं कि इसको ये क्वेश्चन आप चैलेंज करना चाहते हैं। EVS Academy आपका पूरा साथ देगी इस चीज़ में। ठीक है, तो आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते क्योंकि आज ट्वेल्थ हो गई है, कल इसकी लास्ट डेट है, तो फटाफट से डाउट है आप वो हमें सेंड कीजिए, जिससे कि टाइम रहते हम लोग भी उसको आगे फॉरवर्ड कर सके। तो चलिए, thanks for watching.